On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up, going way up. Now we going way up. Now we going.
कहते हैं शौक की कोई कीमत नहीं होती और ये बात सच होती है उन सारी चीज़ों से जिसे हम पूरा करते हैं अपनी लाइफ में, चाहे उसके लिए हमें कोई भी कॉस्ट पे करनी पड़े। मेरे साथ खड़ी है रॉयल एनफील्ड की सुपर मीटियोर 650। इसमें तीन वेरिएंट्स आते हैं, सेलेस्टियल, इंटरस्टेलर और एस्ट्रल। ये सेलेस्टियल है, टॉप वेरिएंट है। इसकी जो ऑन राइड प्राइसिंग है वो 4.5 लाख के आसपास है, साढ़े चार लाख की ऑन रोड पड़ती है। आज की डेट में भारतीय बाजार में, इंडियन मार्केट में जहां बाइक्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है यंगस्टर्स के दरमियान, वहां पर रॉयल एनफील्ड कहां स्टैंड करती है? क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जहां रॉयल एनफील्ड कई सालों से इंडियन मार्केट में अपना दबदबा बनाई हुई थी, वहां बहुत से फॉरेन ब्रांड्स आने के बाद इस ब्रांड ने कुछ अपनी पकड़ जो है वो ढीली कर ली। लेकिन पिछले कुछ टाइम से, पिछले तीन या चार सालों से वापस रॉयल एनफील्ड ने कम बैक किया है, अपनी उन बाइक्स को मार्केट में उतारा है। अगर हम इसी सेगमेंट की बात करें तो सुपर मीटियोर 650 के अलावा आपको इसी सेगमेंट में रॉयल एनफील्ड की ही दो बाइक्स और मिलती हैं, इंटरसेप्टर 650 और कॉन्टिनेंटल जीटी 650। और उसके अलावा भी सेगमेंट्स हैं, 350 सीसी में आपको हंटर मिल जाती है, स्टैंडर्ड मिल जाती है, क्लासिक मिल जाती है और बहुत ही फेवरेट हिमालय जो कि 411 सीसी के आसपास है वो मिल जाती है। रॉयल एनफील्ड ने बहुत अच्छा कमबैक किया। हालांकि ये इंजन जो सुपर मीटियोर 650 का है ये 2019 का वेट इंजन है, चार सालों से एक ही इंजन जो है कंपनी टेक फॉरवर्ड कर रही है। इस गाड़ी में भी, इस बाइक में भी कोई बहुत ज्यादा चेंज नहीं है, सेम इंजन को यूज किया गया है जो बाकी की दो बाइक्स में है जिनका मैंने नाम लिया, कॉन्टिनेंटल जीटी 650 और इंटरसेप्टर 650। रॉयल एनफील्ड का ये मानना है कि अगर कोई चीज ब्रेक नहीं हुई है तो उसको फिक्स करने की जरूरत नहीं है। इंग्लिश में बहुत अच्छी कहावत है जिसको मैंने hindi में ट्रांसलेट करके बताया है, वो मैं नीचे भी लिख दूंगा कि अगर कोई चीज ब्रेक नहीं है तो उसको फिक्स करने की कोई जरूरत नहीं, यानी कि अगर हमारा इंजन ऑलरेडी रिफाइंड है तो उसमें और ज्यादा रिफाइनमेंट की या चेंजेस की जरूरत नहीं है, ऐसा मानना है कंपनी का। अब इस बाइक की अगर हम बात करें, इसका व्हील बेस, आप लंबाई देखें तो लंबाई ही आपको इतनी जबरदस्त लगेगी, 1500 mm का इसका व्हील बेस है, लंबी बाइक है। इसी जो इंजन सेगमेंट में आपको बाकी दोनों मैंने बाइक्स बताई उनका व्हील बेस भी कम है, उनका कर्व वेट भी कम है। इस बाइक का कर्व वेट 241 केजीज के आसपास है, जो कि काफी हैवी बाइक है। ये ये प्रॉपर क्रूज क्रूजर बाइक है और जो लोग क्रूज बाइक पसंद करते हैं उनके लिए ये एक ड्रीम कम ट्रू है, या आप कह सकते हैं कि स्टील डील है। स्टील डील क्यों है? क्योंकि अगर इसी सीसी में आप किसी और बाइक की तरफ जाते, अगर आप होंडा की तरफ जाते हैं या बनेली की तरफ जाते हैं या अगर आप हार्ले की तरफ भी जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा हाई प्राइस सेगमेंट हो जाता है। साढ़े चार लाख में आपको 650 सीसी का इंजन जो है वो कहीं देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर रॉयल एनफील्ड ने बाजी मारी है, 650 सीसी का इंजन दिया है और वो इंजन भी आपको बहुत दमदार है। आपको आपको सबसे पहले जो है मैं इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाना चाहूंगा, बाकी चीजें हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले सुनिए इसका एग्जॉस्ट नोट।
इस दमदार एग्जॉस्ट नोट को सुनने के लिए ही लोग जो है इसके दीवाने हैं इस बाइक के। और आपको एक चीज़ और बता दूं, इस बाइक की जो बुकिंग है वो तीन से छः महीने की ऑलरेडी चल रही है, यानी कि ये बाइक इतनी आसानी से आपको नहीं मिलेगी, इतनी डिमांड में है ये बाइक। आपने ऑलरेडी बहुत से वीडियोस इस बाइक के देख लिए होंगे, लेकिन हम बात करेंगे प्रैक्टिकल टर्म्स में, हम बात करेंगे उन सारी चीज़ों के बारे में जिससे कि आपको ये डिसीजन लेने में आसानी होगी कि इस बाइक को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। हालांकि ना लेने वाली कोई खास रीजन मुझे समझ में नहीं आया, क्योंकि इस बाइक को मैं पिछले दो या तीन दिन से चला रहा हूँ और आज वीडियो हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि अब मुझे इसकी सारे इन एंड आउट्स का पता चल चुका है। ऑलमोस्ट हम 200 किलोमीटर से ज्यादा इस बाइक को चला चुके हैं और उन 200 किलोमीटर में एक ठीक ठाक आइडिया आपको हो जाता है कि बाइक में क्या कमियां हैं और क्या खूबियां हैं। खूबियों की लिस्ट से शुरू करेंगे। फ्रंट लाइट जो है आपको हेडलैम्प्स है वो एलईडी मिलते हैं, हाई बीम है जो कि काफी अच्छा है, हमने इसको रात में भी टेस्ट किया है, कोई बहुत ज्यादा थ्रो नहीं है लेकिन सफिशिएंट है, जितना होना चाहिए उतना आपको जो है लाइट ये प्रोवाइड करेगा अंधेरे में भी। हाँ डेफिनेटली जो आप आफ्टर मार्केट बल्ब लगाते हैं उनका थोड़ा सा थ्रो कुछ ज्यादा रहता है, तो इंडिकेटर भी आपको इसके जो है हेलोजन बल्ब में ही मिलेंगे। कि फिट एंड फिनिश की अगर हम बात करें तो बहुत ही इंटैक्ट और एक परफेक्ट मशीन जो है रॉयल एनफील्ड ने निकाली है, जिसमें आपको कहीं भी डिजाइन फ्लॉ देखने को नहीं मिलेगा, बिल्ड जो क्वालिटी का इशू है वो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। पेंट क्वालिटी की अगर हम बात करें तो पेंट क्वालिटी भी इतनी शानदार है, इतनी जबरदस्त है कि मैंने इससे पहले जितनी भी रॉयल एनफील्ड की बाइक देखी है, इतनी अच्छी क्वालिटी की जो पेंट जॉब है या हम मटेरियल की बात करें वो आपको इससे पहले देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर एक मास्टरपीस रॉयल एनफील्ड ने निकाला है जो डेफिनेटली उसका रिजल्ट भी कंपनी को मिल रहा है और जैसे मैंने बताया तीन से छह महीने की और ऑलरेडी इसमें बुकिंग चल रही है। फ्रंट टायर आपको मिलता है 19 इंचेस का, एक अच्छा बड़ा टायर आपको आगे मिलता है जिसमें 320 mm की डिस्क मिल जाती है। फर्स्ट टाइम यहाँ कंपनी ने अपसाइड डाउन जो है फॉक्स दिए हैं Suspension में, और वो फॉक्स जो आते हैं वो आते हैं शोवा कंपनी के। हालांकि जो इसका Suspension ट्रेवल जो है वो थोड़ा सा कम लगेगा, और वो क्यों कम है वो भी मैं आपको बताऊंगा जब हम इसकी ड्राइव करेंगे तो। और डिस्क ब्रेक इसकी फ्रंट और बैक दोनों में मिलती है with dual channel ABS. Front में आपको 320 mm की डिस्क मिलती है, और अगर हम रियर टायर की बात करें तो रियर टायर में आपको 300 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है। और टायर प्रोफाइल की बात करें तो 150 80 16 इंचेस, यानी कि 16 इंचेस का टायर बैक में, और अगर हम फ्रंट की बात करें तो 190 19 इंचेस का टायर आपको फ्रंट में मिलता है। रियर प्रोफाइल में भी आपको यहाँ पर जो है हेलोजन बल्ब भी मिलेंगे, लेकिन इसका जो ऊपर का मिरर है वो उसको ट्रांसपेरेंट कर दिया गया है और डिफरेंट लुक। और सबसे अच्छी चीज़ मैं आपको एक और दिखाता हूँ, रियर में भी आपको यहाँ पे एलईडी हेडलैम्प मिलेगा और इसकी जो लाइट है, जो नंबर प्लेट की लाइट है, वो भी एलईडी में आती है। अब हम पीछे से देख ही रहे हैं तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ मैं, आपको ड्यूअल बैरल आपको एग्जॉस्ट देखने को मिलेगा। ड्यूअल बैरल एग्जॉस्ट की जो साउंड है वो मैं आप ऑलरेडी सुन चुके हैं, और यहाँ से इसकी जो लुक है वो भी एनहेंस हो जाती है जब आपको पीछे से जब आप इस बाइक को देखते हैं तो काफी चौड़ी आपको एक फील आती है, आपको लगता है कि आपको एक हैवी बाइक को लेके चल रहे हैं, जबकि इसका थोड़ा सा उल्टा फ्रंट में लगेगा। फ्रंट में आपको उतनी हैवी लुक यहाँ देखने को नहीं मिलेगी, थोड़ी सी नैरो हो जाती है अगर यहाँ पर लेग गार्ड नहीं लगा हुआ है तो। अगर आप लेग गार्ड लगवा लेते हैं जो कि एक्सेसरी का पार्ट है, कंपनी फिटेड नहीं आता है, तो वहां पर फिर एक जो प्रोफाइल है आगे का वो भी काफी ब्रॉड हो जाता है। लेकिन अदरवाइज अगर आप फ्रंट से देखेंगे तो आपको इतनी हैवी या इतनी बल्कि फ्रंट से देखने में नहीं लगेगी। हालांकि जो विंडशील्ड लगा हुआ है उससे एक लुक जरूर एनहेंस होती है। अगर आप लेग गार्ड लगवा लेते हैं तो उससे इसकी लुक जो है काफी एनहेंस हो जाती है। अब इसमें बात करते हैं कि ये जो वेरिएंट्स है, इसमें तीन वेरिएंट्स आते हैं, प्राइस का भी मैंने बता दिया, उसमें डिफरेंस क्या है टॉप वेरिएंट में और नीचे के वेरिएंट्स में। सबसे बड़ा जो डिफरेंस है आपको दिख रहा है ये है विंडशील्ड। सबसे पहला डिफरेंस विंडशील्ड का आपको देखने को मिलेगा। दूसरी चीज जो इसकी सीट है, ये आपको अगेन टूरिंग सीट मिलेगी और ये वाली सीट आपको टॉप वेरिएंट में ही मिलेगी। नीचे के वेरिएंट में भी आपको सीट्स जो मिलेंगी वो इतनी कंफर्टेबल नहीं होगी जितनी आपको टॉप वेरिएंट में मिलेगी। तीसरा जो आपका बैकरेस्ट है वो आपको सिर्फ टॉप मॉडल में देखने को मिलेगा, वो नीचे के वेरिएंट्स में नहीं मिलेगा। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो एक्सेसरीज का पार्ट है, डेफिनेटली आप उसको एज एन एक्सेसरी भी लगवा सकते हैं। अब जो फोर्थ इसमें डिफरेंस आता है वो आता है इसके हैंडल बार में। इसका हैंडल बार भी थोड़ा ज्यादा ब्रॉड है नीचे के वेरिएंट। तो ये शायद चीज आपको सुनने में थोड़ी अजीब लगेगी, लेकिन ये फैक्ट है। टॉप वेरिएंट में जो हैंडल बार आता है और नीचे के वेरिएंट के जो हैंडल बार है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, वो आपको कम थोड़ा चौड़ा मिलेगा। यही इसको एक डिफरेंट बनाता है इस वेरिएंट को, क्योंकि जब आप इस पे बैठते हैं तो आपको जो फील आती है, जो आपको बाइक पे बैठ के फील आती है वो बहुत जबरदस्त आती है। सबसे पहली चीज जो मैंने इस बाइक में बहुत ज्यादा कि मैं पॉजिटिव की तरफ काउंट करूंगा वो है इसकी सीट। वो सीट इतनी कंफर्टेबल है कि आप इसको कितना भी लंबा चलाएंगे आपको जो है वो दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन हाँ, एक चीज जरूर है, जब आप इसको बैठते हैं तो आपका जो नॉर्मल एडवेंचर बाइक्स रहती हैं या आपकी दूसरी बाइक्स रहती हैं उसमें जो वेट डलता है वो आपके नीज या आपकी लेग्स पे पड़ता है, बिकॉज आप बेंड होके बैठते हैं। यहाँ पर जैसे आप सीधा बैठते हैं, हैंडल बार आपका काफी ब्रॉड है, तो आपका जो सारा बॉडी वेट जो है वो पीछे ट्रांसफर हो जाता है आपका लोअर बैक की तरफ। तो कुछ देर के बाद हो सकता है फॉर एग्जाम्पल 100 150 किलोमीटर के बाद आपको लगे कि थोड़ा सा ब्रेक लेने की जरूरत है, जो कि एक नॉर्मल चीज है। अदरवाइज इसकी जो पोजिशनिंग है वो काफी एक्यूरेट है, बिल्कुल एकदम अपफ्रंट है, स्ट्रेट है। आपकी जो बैक है वो काफी स्ट्रेट रहेगी। आप जब इस बाइक को होल्ड करके चलाएंगे तो आपको बेंड नहीं होना है। और एक और चीज जो मैं यहाँ दिखाऊंगा, इसके जो फुट पेडल्स है, फुट पैड जो है वो आप देख सकते हैं कि आगे की तरफ फॉरवर्ड है। जनरली जो हमने बाकी बाइक्स देखी है, अगर हम इंटरसेप्टर की बात करें या हम कॉन्टिनेंटल की बात करें या हम कोई भी और रॉयल एनफील्ड की बाइक की बात करें तो आपको जनरली इधर देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो फुट पेडल है वो आपका लीन फॉरवर्ड है और दोनों तरफ आपका जो है पैर आगे की तरफ रहता है। अब इससे क्या फायदा है? इससे फायदा ये है कि आप आराम से एक जो कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ के बाइक चलाते हैं। जनरली जब आप पैर को इस तरह से रखते हैं तो ज्यादा बेंड होता है, ज्यादा फोल्ड होता है, तो वो थोड़ी देर के बाद आपको एक एक फील देने लगता है कि आपकी लेग्स जो है वो स्ट्रेस हो रही हैं, थकने लगी हैं। लेकिन जब आप ऐसे बैठते हैं तो एक सोफे वाली फील आती है और आराम से आप बाइक को लॉन्ग डिस्टेंस में भी चला सकते हैं। अच्छा, आप बात कर लेते हैं इसके एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर की जो है इंजन हीट। अब आपको पता है कि 650 सीसी का जो इंजन आपको ड्यूअल सिलेंडर इंजन मिलता है। अब ऑब्वियसली इतना बड़ा इंजन आपकी अगर बाइक में लगा रहेगा तो वो हीट भी प्रोड्यूस करेगा। अब यहाँ पर लेकिन जब आप बैठते हैं तो आपको नॉर्मली जब इस टाइम पे जब हम जुलाई में इसका शूट कर रहे हैं, हमने धूप में भी इसको चलाया है, हीट निकलती है डेफिनेटली, लेकिन उतनी ज्यादा हीट आपको नहीं मिलती। तो हीट जो बैलेंसिंग है वो जबरदस्त की गई है और उसका रीजन है कि ऑयल कूल्ड और एयर कूल्ड दोनों तरह से। आगे आप देख सकते हैं कि इसका रेडिएटर लगा हुआ है, प्लस कुछ थोड़ा कुछ इंजन जो है वो रेडिएटर से और कुछ इंजन जो है वो ऑयल कूल्ड तरीके से जो है मैनेज होती है उसकी हीट। और किसी भी सिचुएशन में जहां पर इस बेसिकली इस टेम्परेचर में जहां पर जो जो सिटी टेम्परेचर है वो 40 अबव पहुंच जाता है और इंजन का टेम्परेचर जो है वो एक अच्छे खासे टेम्परेचर में पहुंच जाता है, वहां पर भी आपको उतनी हीट जो है आपकी लेग्स में फील नहीं होगी। ऐसा नहीं लगेगा कि कुछ बर्न हो रहा है, लेग्स बर्न हो रही है गर्मियों में। हाँ ऑब्वियसली अब आप, आप कहें बिल्कुल हीट नहीं लगेगी, ऐसा भी नहीं है, हल्की फुल्की आपको हीट फील होगी। आपको सेमी जो है और डिजिटल आपको इसमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। जो आपका स्पीडोमीटर है वो मैनुअल है, यानी कि आपका डिजिटल नहीं है, लेकिन सेंटर में आपको जो है डिजिटल मिलता है जिसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, यानी कि गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिलेगा, टाइम मिल जाएगा, आपका ओडोमीटर मिल जाएगा, फ्यूल गेज मिल जाएगा कि कितना फ्यूल है, और जितने भी आपके जो वार्निंग सिग्नल्स हैं वो आपको यहाँ नीचे देख मिल जाएंगे। इसमें एक चीज और खास है जो मैं बतानी भूल गया था, वो ये कि इसमें आपको ट्रिपिंग मीटर भी मिलेगा। अब ये साथ वाला जो मीटर ये है, ये ट्रिपिंग मीटर है जो basically created by Royal Enfield और पावर्ड बाय गूगल, ऐसा रॉयल एनफील्ड कहता है। और यहाँ पे जब आप इसको अपने मोबाइल से ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको नेविगेशन भी देखने को मिलेगा। मैंने इसको यूज करके देखा है, काफी हेल्पफुल है। ये आपको बताता है कि फॉर एग्जाम्पल 500 मीटर से लेफ्ट लेना है या 200 मीटर से राइट लेना है। वहां पर अगर आप अपना रूट चेंज कर लेते हैं, जो मैंने जानबूझ करके उस रोड को नहीं पकड़ा जो ये रूट बता रहा था, मैंने दूसरी रोड पे ले गया कि ये अपना नेविगेशन को अपडेट करता है कि नहीं। तो नेविगेशन जरूर अपडेट करता है, लेकिन बीच बीच में एक दो बार जो है नेविगेशन हल्का सा गड़बड़ हुआ। वहां पर मैंने राइट लेना था लेकिन ये मुझे दिखा रहा था कि सीधा जाना है। वो मे बी हो सकता है गूगल मैप्स की वजह से इशू हो, कुछ इंटीग्रेशन इशू हो, बट वैसे 99% इसका जो नेविगेशन है वो बहुत बढ़िया चलता है और ऐसा नहीं है कि अनयूजेबल है, प्रॉपर यूजेबल है। आप जो अगर इसको लगा लेंगे तो आप अच्छे से इसको यूज कर पाएंगे और जैसे आप अपने मोबाइल फोन में गूगल मैप्स यूज करते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको इसमें फील होगा। हालांकि पूरा मैप नहीं आएगा, सिर्फ डायरेक्शंस आएंगी, लेकिन यूजेबल पूरा है, आपको हेल्प पूरी करेगा। अब इसके बात कर लें अगर हम ORVMs की, तो ORVMs जो है इसके क्रोम फिटेड ORVMs है, क्रोम फिनिशिंग वाले ORVMs है। लेकिन एक दिक्कत मुझे जो थोड़ी सी ORVMs में लगी वो ये लगी कि ये राउंड शेप्ड है और थोड़े साइज में छोटे हैं, तो जब आप इससे पीछे का देखना चाहते हैं तो दिखता जरूर है ठीक ठाक, लेकिन पूरा व्यू नहीं आ पाता because of the circular shape और थोड़े छोटे साइज के हैं। आपका कहीं ना कहीं शोल्डर ही बीच में आ रहा होता है और आपको थोड़ा एक आइडिया लेना पड़ता है। पूरा व्यू जो फील्ड ऑफ व्यू जो इसे कहते हैं, डेप्थ जिसकी हम बात करें, उतना नहीं आ पाता है, ठीक ठाक आइडिया आपको लग जाएगा। अब इसके फ्यूल टैंक की बात करें तो 15.7 लीटर का फ्यूल टैंक इसमें आपको मिलता है, 15 लीटर का, 15 लीटर के आसपास आप इसको फुल करा सकते हैं। और जो माइलेज है वो कंपनी जो क्लेम माइलेज है वो 25 के आसपास। अब हमने इसको जो है ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर चला लिया, उसमें हमने जो है इसमें पेट्रोल भी फिलअप करवाया है। हमारे हिसाब से जो इसकी माइलेज निकल के आ रही है वो 22 23 निकल के आ रही है सिटी में। और यही अगर आप इसको हाईवे पे चलाएंगे और कम ब्रेकिंग यूज करेंगे, क्रूज करेंगे 70 टू 80 की स्पीड पे, तो ये आपको 27-28 की माइलेज भी ठीक ठाक दे देगी। लेकिन अगर आप सिटी में बात करें तो सिटी में आपको बीस, बाईस, तेईस के आसपास की माइलेज ये आराम से निकाल के दे देगी। और इस लेवल की बाइक में जहां साढ़े छह सौ सीसी का इंजन लगा हुआ है, अगर आपको 22 की एवरेज, 20 या 22 की एवरेज भी निकल आती है तो मैं समझता हूं कि काफी सही है। तो ये जनरेट करता है 47 PS की पावर और 52 newton metre of torque. दूसरी चीज, इसका सैडल हाइट अगर हम बात करें तो 740 mm की सैडल हाइट है। अब ये बहुत बेनिफिशियल है मेरे जैसे लोगों की हाइट, जहां पर जो नॉर्मल हाइट है 5'7 के आसपास है, बहुत ज्यादा हाइट नहीं है, तो उन लोगों के लिए बाइक बहुत अच्छी है बिकॉज आप आराम से जब इस पे बैठते हैं तो आपका पैर जो है वो नीचे लग जाता है। आप ये देख सकते हैं कि मैं अपना पैर आराम से नीचे इसमें लगा पा रहा हूँ। तो अब 240 केजीज का जो कर्व वेट है वो आपको कहीं ना कहीं दिक्कत तब करता अगर इसकी सैडल हाइट ज्यादा होती। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इंटरसेप्टर की बात करें या हम कॉन्टिनेंटल जीटी की बात करें, उनकी हाइट थोड़ी सी ऊपर है तो और उसका वेट हालांकि 200 केजीज के आसपास है, लेकिन फिर भी आपको कई बार हो सकता है उसको मैनेज करने में दिक्कत आए। लेकिन ये इसकी सैडल हाइट नीचे है और दूसरा जब आप बैठते हैं तो आप सीट में अंदर की तरफ घुस के बैठते हैं, तो आप एक ऑलरेडी अपना स्टांस बना चुके होते हैं बाइक पे बैठने का, और अगर आपका पैर भी प्रॉपर नीचे लगता है तो फिर आपको वो उतना वेट जो है वो फील नहीं होता। और डेफिनेटली चलाते वक्त तो मैं बिल्कुल भी फील नहीं होता, जो हम बात करेंगे जब इसका ड्राइव रिव्यू करेंगे तो उसमें तो बिल्कुल भी आप फील नहीं होता। खड़ी बाइक में भी आप आराम से, जैसे अब मैं आप देख रहे हैं कि मैं खड़ी बाइक में भी आराम से इसको मैनेज कर पा रहा हूँ और आपको उसमें फील नहीं होगा कि 240 केजी की ये बाइक है और कहीं भी आपको डिसबैलेंस हो रहा है या संभालने में दिक्कत हो रही है। ये परेशानी आप, ये चीज आप तब फेस करेंगे जब आप किसी रेड लाइट पे खड़े हैं या ट्रैफिक में खड़े हैं जहां पर आपको प्रॉपर बाइक को सिर्फ रोक कर ही खड़े होना है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज जो जनरली क्रूज जो बाइक्स होती हैं उनमें रहती है, नेगेटिव बात बात बोल सकते हैं, लेकिन वो एक नेगेटिव मैं काउंट नहीं करूंगा, वो है इसकी ग्राउंड क्लियरेंस। अब जनरली देखते हैं कि ग्राउंड क्लियरेंस जो क्रूजर बाइक की रहती है वो कम ही रहती है और इसकी ग्राउंड क्लियरेंस भी थोड़ी कम है, 135 के आसपास है। लेकिन एक चीज जो मैंने यहाँ फेस की कि आप इसको छोटे मोटे पॉट होल से या खराब रोड से निकालते हैं, थोड़ा सा कॉन्शियस होकर निकालते हैं, ज्यादा तेजी नहीं करते हैं, उछाल कर नहीं निकालते हैं, आराम से निकालते हैं, तो ये कहीं भी टकराएगी नहीं। ठीक ठाक आपके बम्प से या पॉट होल से आराम से निकल जाएगी, वहां पर आपको कहीं भी नीचे लगने की आवाज नहीं आएगी। बट डेफिनेटली अगर आप इसे ऑफ रोडिंग करना चाहते हैं, आप इसको उछाल के निकाल रहे हैं, पॉट होल से निकाल रहे हैं, बम्प से तेजी से निकाल रहे हैं, तो डेफिनेटली ये टकराएगी और फिर आपको सोचने की जरूरत है कि आपको ये बाइक लेनी चाहिए कि नहीं। लेकिन अगर आप थोड़ा भी ध्यान से निकालेंगे तो छोटे मोटे पॉट होल्स या इनफैक्ट ठीक ठाक पॉट होल्स भी ये आराम से निकाल। अब क्योंकि हम इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर रहे हैं तो वापस आते हैं Suspension पे, जो मैंने आपको बताया था कि इसका जो Suspension का जो डिस्टेंस है वो कम है, 120 mm का Suspension फ्रंट पे है और रेयर में भी आपको उतना ही मिलता है। फ्रंट Suspension और रियर Suspension इसके अच्छे खासे हार्ड साइड पे है, हार्डर साइड पे है। रीजन बीइंग कि अगर इन Suspension को सॉफ्ट साइड पे रखा जाता है और अगर उसका ट्रेवल पूरा हो गया तो वो कहीं ना कहीं बाइक जो है वो नीचे जाके लगेगी, चाहे वो पॉट होल रहे या वो आपका बम्प रहे। इसी वजह से जनरली क्रूज बाइक्स जिनका ग्राउंड क्लियरेंस कम रहता है उसके जो Suspension है उनको हार्ड रखा जाता है। और हार्ड रखने का रीजन यही होता है, हार्ड रखने के साथ साथ इसके जो डिस्टेंस है वो भी आप देख सकते हैं कि सिर्फ 120 mm का ही है, उसका भी डिस्टेंस कोई बहुत ज्यादा नहीं है। और अगर आप इसको सॉफ्ट रखते हैं और डिस्टेंस कम है तो उसका जो ट्रैवल है वो खत्म हो जाएगा और बाइक जो है वो जाके नीचे लगेगी। तो प्रॉपर जो इसकी डिजाइन एलिमेंट्स हैं उनको हर चीज को जो कंपनी है ध्यान रख के बनाती है। तो कौन जिन लोगों को दिक्कत है, जो लोग बात करते हैं कि इसके Suspension बहुत हार्ड है, यस Suspension हार्ड है, लेकिन उनका एक प्रॉपर रीजन है, बिकॉज ग्राउंड क्लियरेंस जो है उसकी कम है और वो ग्राउंड क्लियरेंस कहीं ना कहीं आपको स्टेबिलिटी भी देती है कम होने के साथ, और Suspension हार्ड होने का आपको फायदा भी होता है। जब आप हाईवे पे इसको 120 प्लस पे भी क्रूज करते हैं, हमने इसको 100 प्लस पे आसपास चलाया है, 120 तो नहीं गए, लेकिन वहां पर 100 की स्पीड पे भी इसकी स्टेबिलिटी इतनी जबरदस्त रहती है कि आपको प्रॉपर फील होगा कि Suspension हार्ड होने का यहाँ पर आपको फायदा मिल रहा है। यही सेम चीज इसके रियर में है, जब आप बैठेंगे तो बैठने के साथ इसका जो Suspension का जो ट्रेवल है वो बहुत मिनिमम है, आपको जरा सा फील होगा, बहुत ज्यादा नहीं होगा, बिकॉज अगेन वो हार्डर साइड पे। अब इसकी एंडिंग करने से पहले एक छोटी सी चीज जो यहाँ पर रह गई है वो ये कि इस बाइक में आपको हैंडल बार में या डिजिटल मीटर के आसपास कहीं भी यूएसबी पोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। और बहुत से लोग इसकी कंप्लेंट भी करते हैं कि डिजिटल आप, आपकी आज की डेट में जहाँ पर यूएसबी पोर्ट मस्ट है वहाँ पर क्यों नहीं दिया गया, लेकिन इस बाइक में आपको यूएसबी पोर्ट मिलता है। मैं बता देता हूँ कहाँ मिलता है। जहाँ पर आपका एयर फिल्टर रहता है और आपका टूल बॉक्स वगैरह रहता है यहाँ पे, वहाँ पर आपको इस ये यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाएगा। पॉइंट आता है कि इस यूएसबी पोर्ट का यूज क्या है। यूएसबी पोर्ट का यूज यही है कि लोग यहाँ पर जनरली एक वायर जो एक्सटेंशन वायर टाइप की रहती है उसको यहाँ से कनेक्ट करके अंदर से निकाल के या तो यहाँ पर आपका टैंक पैड लगवा लेते हैं जिसमें मोबाइल रखते हैं, या जनरली वायर को यहाँ तक एक्सटेंड करके मोबाइल होल्डर लगा के यूज कर, तो वो आपका डेफिनेटली यूजेबल है। और जितने भी लोगों का मैंने देखा है वो जनरली यहीं पर ही वायर यहाँ से एक्सटेंड करके उसको यूज करते हैं। उस केस में आपको कोई कटिंग नहीं करानी है, कोई होल नहीं करवाना है, तो वो काम वो सब काम मत कीजिए वारंटी वॉइड बचने के लिए। सिंपल एक वायर एक्सटेंड कीजिए और यहाँ से आप उसको यूज कर सकते हैं। छोटी सी चीज थी जो मैंने सोचा आपको आपके साथ शेयर कर दूं। अब इसका फाइनल वर्डिक्ट रहता है कि आपको ये बाइक लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। अब इस बाइक की अगर हम प्राइसिंग की बात जो जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं कि आपको साढ़े चार लाख के आसपास पड़ेगी। इसी वेरिएंट की बात करते हैं 4.5 के आसपास। अब इस सेगमेंट में साढ़े छह सौ सीसी की कोई भी बाइक आपको इस प्राइस में नहीं मिलेगी, पहली चीज तो ये। अगर आप इसके ऊपर किसी भी बाइक पे जाते हैं तो छह लाख साढ़े छह लाख के आसपास बाइक्स रहती हैं। साढ़े चार लाख में आपको बाइक सिक्स फिफ्टी सीसी की नहीं मिलेगी। इसी ब्रांड में आपको इसके कंपटीटर भी देखने को मिलते हैं, कॉन्टिनेंटल जीटी 650 और इंटरसेप्टर 650। अब तीनों 650 सीसी के इंजन में आपको कौन सी लेनी चाहिए? अगर आप ऑफ रोडिंग का शौक रखते हैं, आपको चाहिए city plus highway plus off roading की बाइक, तो इंटरसेप्टर की तरफ जा सकते हैं या कॉन्टिनेंटल जीटी 650 देख सकते हैं। बट उस बाइक के अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस है, जैसे कि पोस्चर आपको इतना कंफर्टेबल नहीं मिलेगा, इतनी अच्छी पोजीशनिंग आपको सीटिंग पोजीशन देखने को नहीं मिलेगी और बहुत सारी चीजें हैं जो इस बाइक में आपको मिलती हैं। प्रॉपर क्रूजर बाइक वाली जो फील आती है वो आपको उसमें नहीं आएगी। डेफिनेटली वो एक अलग सेगमेंट की बाइक्स है। लेकिन अगर आप हाईवे पे चलाना चाहते हैं, आपको बाइक को चलाने में आनंद आता है, आप एंजॉय करके चलाना पसंद करते हैं, क्रूज करके पसंद चलाना पसंद करते हैं, तो ये बाइक आपके लिए है। डेफिनेटली आप इस बाइक को चूज कीजिए, इसकी टेस्ट राइड लीजिए और इस बाइक को आप ले सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इनफैक्ट अगर आपको ये भी डर है कि ग्राउंड क्लियरेंस कम है, ये कहीं टकरा ना जाए, कहीं किसी तरह से आपको कोई दिक्कत ना करे, तो वो भी आप चीज़ हाइड कर दीजिए। बिकॉज अगर आप आराम से चलाते हैं छोटे मोटे गड्ढों से, आप जो शॉर्ट्स देख पा रहे हैं आराम से ही निकल जाती है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं। इनफैक्ट यहाँ तक भी हम यहाँ लेके आए हैं तो हम कहीं ना कहीं ऊपर नीचे चढ़ा कर गड्ढों से निकाल करके लेकर आए हैं, वहाँ पर कहीं भी ये बाइक जो है वो टकराई नहीं है, आराम से आप इस बाइक के लिए जा सकते हैं। एक और चीज़ जो लास्ट में है वो ये कि इस सुपर मेटियोर 650 में आपको तीन साल और चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी कंपनी देती है। आप इसको एक्सटेंड भी करा सकते हैं, जैसे कि बाकी सारी बाइक्स में रहता है। एक्स्ट्रा पैसे देके आप इसको three year four forty thousand से एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। तो ये था एक वीडियो, हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है, वॉक अराउंड वीडियो, जिसमें हमने एक एक चीज को कवर किया, स्पेसिफिकेशन से लेकर फीचर्स तक, पॉजिटिव से लेकर नेगेटिव तक, वो सारी चीजें हमने कवर की। लेकिन एक चीज और जो है वो है drive, driving experience, drive review, वो इसका हम अलग से आपके लिए लेके आएंगे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप क्लिक करके देख सकते हैं, या ऊपर आई बटन में आपको मैं लिंक दे दूंगा, वहां पर आप देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, लाइक जरूर कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने उन फ्रेंड्स के साथ जो इस तरह की बाइक्स लेना पसंद करते हैं और डिसीजन लेने में उनको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। आई होप आपको इस वीडियो देखने के बाद सारे क्वेश्चंस जो है वो क्लियर हो गए होंगे। लेकिन अगर आप फिर भी इसके बावजूद आपका कोई कॉमेंट रहता है, कोई आपका क्वेश्चन रहता है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब आपको जरूर देने का। आगे भी हम आपके लिए इसी तरह के वीडियोस बाइक से रिलेटेड, कार से रिलेटेड, ओनरशिप रिव्यूज लेके आते रहेंगे। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए सो that हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक।